फाइनली रियलमी की तरफ से Realme UI 6.0 based on Android 15 first beta update है वो चाइना के अंदर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सभी Realme UI 6.0 update के फीचर्स हैं उनके बारे में बताने वाला हूं। कौन कौन से चेंजेस है ना वो आपको मिलेंगे। कंट्रोल सेंटर की डिजाइन चेंज हो चुकी है और जो लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन है वो तो भाई इस बार नेक्स्ट लेवल पे जाने वाली है। तो वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। जो गाइज आपको सबसे पहला चेंज है ना वो मिलता है कंट्रोल सेंटर के अंदर। अब आप लोग भी ये चीज है ना वो यहाँ पर सोच रहे होंगे कि रियलमी की तरफ से कुछ ही महीनों पहले तो ये वाला एक नया कंट्रोल सेंटर है वो सभी रियलमी यूआई के जो अपडेट्स है ना उनके अंदर यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था। तो इतनी जल्दी तो कैसे रियलमी की तरफ से चेंज किया जा सकता है, तो इसके पीछे भी एक रीजन है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आप लोग इस वाले नया कंट्रोल सेंटर है उसका First Look है वो यहाँ पर देख सकते हो। और सेम टू सेम ऐसा ही जो कंट्रोल सेंटर है ना वो आपको इंडिया का जो अपडेट है उसके अंदर भी देखने को मिलेगा। आप लोग ऊपर की तरफ देख सकते हो स्टेटस बार के अंदर जितने भी जो आइकन्स हैं वो सभी चेंज हो चुके हैं। जो सेटिंग का आइकन है वो चेंज हो चुका है और थ्री डॉट का जो इंटरफेस है ना वो भी आपको चेंज देखने को मिलता है। प्लस आप लोगों को एक यहाँ पर ये परमानेंट विजेट है ना वो देखने को मिलता है। ये वैसे मीडिया प्लेयर है, अभी इसकी एनिमेशन आनी तो बाकी है, लेकिन आप लोग एक First Look है ना वो देख सकते हो। और साथ ही में जितने भी यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ना इनके जो कॉर्नर्स हैं उनको काफी ज्यादा राउंड कर दिया गया है। आप लोग इस वाले टॉगल्स को देख के ये चीज है ना वो यहाँ पर समझ सकते हो। और नीचे की तरफ आप लोगों को जितने भी यहाँ पर ये जो ऑप्शन देखने को मिलते हैं इन सभी के जो आइकन्स हैं वो भी यहाँ पर चेंज किए गए हैं रियलमी की तरफ से। आप लोगों को ये वाला कंट्रोल सेंटर पसंद नहीं है तो भी कोई बात नहीं, आप लोग पुराना वाला जो कंट्रोल सेंटर है इसको भी यहाँ पर यूज कर पाएंगे। क्या है रीजन वो मैं आपको बता देता हूं। तो गाइस रियलमी की तरफ से इस बार डिसाइड ये किया गया है कि आप लोगों को एक ही अपडेट के अंदर दो कंट्रोल सेंटर है ना वो देखने को मिलेंगे और इन दोनों कंट्रोल सेंटर में से जो आपको यहाँ पर पसंद है उसको सिलेक्ट करके आप लोग अपने फोन के अंदर बाय डिफॉल्ट यहाँ पर यूज कर पाओगे। एक तो मैंने आपको ये दिखा दिया है और सेकंड ये नया वाला है, तो दोनों की आपको ऑप्शन है ना वो देखने को मिलेंगे। और ये वैसे कोई नई चीज नहीं है एंड्रॉइड यूआई के अंदर। आपको पता ही है शाओमी के फोन के अंदर MIUI का अपडेट आता है, अभी हाइपर ओएस का आना स्टार्ट हो चुका है। सो उनके अंदर भी आप लोगों को दो कंट्रोल सेंटर मिलते हैं, एक तो पुराना वाला और एक उनका नया वाला। तो इस बार यही जो सेम प्रकार की चीज है वो आपको Realme UI 6.0 का अपडेट है उसके अंदर भी देखने को मिलेगी। सेकंड बड़ा चेंज आपको मिलेगा चार्जिंग एनिमेशन के अंदर, जो कि यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपको चेंज देखने को मिलेगी। अभी के जो चार्जिंग एनिमेशन है वहां पर काफी ज्यादा बोरिंग हो चुकी है, क्यों यार कई दिन हो चुके हैं यूज करते हुए। तो आप लोग गाइस देख सकते हो ये एक नई इमेज है वो सामने निकल के आई है। इसके अंदर मैं आपको एनिमेशन तो नहीं दिखा सकता हूं कैसे वर्क करेगी, लेकिन आप लोग इमेज को देख के अंदाजा लगा सकते हो। जितने भी आपको यहाँ पर ये जो स्टार्स नजर आ रहे हैं ना, ये सब यहाँ पर मूव करेंगे जब भी हम लोग हमारे फोन को चार्जिंग पे लगाएंगे। तो काफी एक अच्छा इंटरफेस है ना वो हम सभी को देखने को मिलेगा। बात करें हम लोग अपडेट के लुक के बारे में तो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार का जो कॉन्सेप्ट है ना वो देखने को मिलेगा जब भी आप लोग अपने फोन को अपडेट करोगे। और यार ये जो पूरा का पूरा जो लुक है वो यहाँ पर Xiaomi का जो हाइपर ओएस है वहां से कॉपी किया गया है। और इसके रिगार्डिंग जो पोस्ट है ना वो भी मैंने आपके साथ में शेयर करी थी अपने टेलीग्राम चैनल के अंदर, जहां पर मैंने आपको दिखाया था जितने भी जो MIUI के अपडेट्स रन करते हैं Xiaomi के फोन के अंदर, उसके अंदर आप लोग देख सकते हो इस प्रकार की एक बॉक्सी डिजाइन है वो आपको मिलती है। तो यही सेम डिजाइन है ना वो इस बार Oppo, Realme और OnePlus की तरफ से कॉपी किया गया है इनके लेटेस्ट अपडेट के अंदर। तो यार ये तो कम से कम नया यहाँ पर ये लोग क्रिएट कर सकते थे, पर ऐसा नहीं, आपको सेम टू सेम ऐसा ही लुक है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। और ये जो 5.0 मेंशन किया गया है वो आगे चल के 6.0 आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के अंदर इस बार काफी सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर किए गए हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो ऊपर की तरफ आप लोगों को एक क्लॉक का जो इंटरफेस है वो यहाँ पर शो हो रहा होगा। तो इसके आपको टोटल तीन इंटरफेस है ना वो मिलेंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। और अभी हमने यहाँ पर थर्ड वाला अप्लाई करके रखा है तो इसका जो फॉन्ट है ना वो आप लोग देख सकते हो। और इसकी जो फॉन्ट की डिजाइन है वो आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगी। और ये तो चार है, लेकिन जैसे आप लोग स्लाइड करोगे चार और डिजाइन है ना वो आपको मिलेगी। तो टोटल एट डिजाइन में से आप लोग चेक कर पाओगे। फर्स्ट वाली हमने यहाँ पर अभी अप्लाई करके रखी है। नीचे आपको इसकी साइज है वो एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, छोटी बड़ी कर सकते हो क्लॉक की साइज, तो क्लॉक है ना वो यहाँ पर बड़ी हो जाएगी। तो इंटरफेस आप लोग यहाँ पर चेंज कर पाओगे। बाकी नीचे आपको यहाँ पर कलर के ऑप्शन है ना वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सो इनको आप लोग क्लिक करके इनके कलर्स है ना वो भी आप लोग यहाँ पर चेंज कर पाओगे। साथ ही में बात करें जब आप लोग अपना कोई खुद की इमेज या फिर ह्यूमन ऑब्जेक्ट है ना वो यहाँ पर लगाओगे तो उसके अंदर आपको कौन कौन सी कस्टमाइजेशन मिलेगी। तो गाइस क्लॉक की जो कस्टमाइजेशन है वो तो मैंने आपको दिखा दी है कैसे आप लोग कर सकते हो, लेकिन जो ओवरऑल आप लोगों की जो स्क्रीन है ना उसको भी आप लोग चेंज कर पाओगे। सबसे पहले आप लोग अपनी किसी भी एक जो फोटो है ना उसको लगा सकते हो, उसका बैकग्राउंड आप लोग क्लीन कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर इस फुटबॉल प्लेयर की जो पीछे का बैकग्राउंड है ना वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो चुका है, ये आपको करने की जरूरत नहीं है। और ये जो पीछे टेक्स्ट लिखा गया है इसको भी आप लोग अपना नेम है ना वो यहाँ पर लिख सकते हो। जैसे कि मैं Sahej sain है वो यहाँ पर लिख सकता हूँ। और नीचे आपको ऑप्शन मिलेंगे जो कि ये थर्ड वाला है ना वो डेप्थ इफेक्ट है, तो इस पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे ये जो टेक्स्ट है वो पीछे की तरफ चला जाएगा और ये जो ह्यूमन ऑब्जेक्ट है वो आगे की तरफ आ जाएगा। तो दिखने में ये वाली जो स्क्रीन है ना वहां पर काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती है। और इसी प्रकार की काफी सारी डिजाइन है ना वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि मैं आपको कुछ पोस्टर्स है ना वो यहाँ पर दिखा सकता हूँ। अब आपको ज्यादा कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि मान लो ये वाला पोस्टर आपको सही लग रहा है तो ये जो ब्रिलियंट टेक्स्ट लिखा गया है इसके जगह आप लोग अपना टेक्स्ट लिख सकते हो। और ये जो ह्यूमन ऑब्जेक्ट है यहाँ पर आप लोग अपनी फोटो लगा सकते हो और same to same depth effect है वो यहाँ पर क्रिएट कर पाओगे। अब ये वाली एक चीज है ना वहाँ पर सैमसंग वन UI 6.1 से यहाँ पर कॉपी की गई है, जहां पर ये वाली जो डिजाइन है ना वो सेम टू सेम आपको सैमसंग के फोन्स के अंदर मिलती है। तो मतलब कि यार काफी अच्छी बात है, Realme UI के अंदर आपको लगभग सभी UI और OS के फीचर्स है ना वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कि आप लोग एक और नई कस्टमाइजेशन कर सकते हो। आप की जो एक कोई भी सिंपल इमेज है, जैसे कि ये सिंपल कोई इमेज है, इसके अंदर आपको काफी सारे फिल्टर के ऑप्शन है ना वो मिलेंगे। जैसे कि ये वाला फिल्टर हमने अप्लाई कर दिया है तो इसके अंदर एक इस प्रकार का ग्लास का इफेक्ट है ना वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। जैसे कि नथिंग का जो वॉलपेपर जिस प्रकार से नजर आता है वैसे आप लोगों को काफी सारे फिल्टर्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। बाकी दूसरा वाला ये फिल्टर है वो भी आप लोग देख सकते हो। आगे आप लोग जैसे स्वाइप करोगे आपको यहाँ पर ये एक चौकोर शेप का फिल्टर मिलेगा और इससे आप लोग कुछ इस टाइप का जो फिल्टर है ना वो यहाँ पर क्रिएट कर पाओ। और इस बार का जो Realme UI 6.0 का अपडेट होने वाला है उसके अंदर आप लोगों को इनबिल्ड Realme UI का एक नया आपको डायनेमिक आइलैंड है वो देखने को मिलेगा, जो कि कुछ इस प्रकार से नजर आएगा। और इसके कुछ और विजेट्स है ना वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि यहाँ पर ये एक म्यूजिक का विजेट है, अब इसकी डिजाइन चेंज हो चुकी है और इसको आप लोग अपना जो डायनेमिक आइलैंड है उसकी जगह पे भी यूज कर पाओगे। और ये मेरे ख्याल से जो विजेट है ना वहां पर कॉल का चल रहा है, आप लोग म्यूट कर सकते हो और भी आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये कुछ नए विजेट्स हैं वो भी यहाँ पर जल्दी ही आने वाले हैं। होम स्क्रीन के अंदर भी काफी सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर किए जाएंगे। जैसे कि गाइज आप लोग अपना मन पसंदीदा कोई भी एक कलर है उसको चूज कर पाओगे, उसकी इंटेंसिटी आप लोग कम ज्यादा कर पाओगे। अब इसका मीनिंग ये है, जब आप लोग इस स्लाइडर को इधर की तरफ लेके जाओगे तो ये जो ऑरेंज कलर है वो और भी ज्यादा डार्क हो जाएगा। इसको इधर की तरफ ले जाओगे तो ये जो कलर है ऑरेंज वो और भी ज्यादा फेड हो जाएगा, एकदम फीका फीका आपको कलर मिलेगा। तो ये जो स्लाइडर है इससे आप लोग ओवरऑल अपना जो होम स्क्रीन का वॉलपेपर है उसका लुक है ना वो भी आप लोग यहाँ पर चेंज कर पाओगे। एक और मैं आपको काफी इंटरेस्टिंग फीचर है वो यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। जैसे कि हमारी लॉक स्क्रीन है उसके अंदर हमने इस प्रकार का ब्लैक कलर का जो इफेक्ट है वो यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है वॉलपेपर के साथ में। अब ऐसा ही वॉलपेपर है ना वो आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपली ये जो मैच लॉक वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है तो रियलमी का जो एआई है ना वो अपने आप वर्क करेगा। अब ये जो फीचर है वो आपको रियलमी के हर एक स्मार्टफोन के लिए मिल जाएगा जिनके अंदर आपको 6.0 Android 15 का अपडेट मिलेगा। तो इससे होगा ये कि ब्लैक कलर का जैसा वॉलपेपर लॉक स्क्रीन के अंदर अप्लाई है सेम टू सेम वैसा ही एक इफेक्ट के साथ में ब्लैक कलर का वॉलपेपर है वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा होम स्क्रीन के अंदर। और इसका नेम आप लोग देख सकते हो मैच लॉक। बाकी ये जो कलर है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग ये जो ब्लैक कलर का वॉलपेपर है इसको किसी और कलर है उसके अंदर भी कन्वर्ट कर पाओगे। और डायरेक्ट ये जो वॉलपेपर है इसके अंदर जाके आप लोग अपनी गैलरी से कोई भी वॉलपेपर है उसको चूज कर पाओगे। और साथ में एक आप लोगों को ब्लर टाइप का जो ऑप्शन है ना वो मिल जाएगा। सो ओवरऑल जितना भी ये जो वॉलपेपर है वहां पर टोटली ब्लैक हो जाएगा। और फिल्टर्स आपको मिल ही जाते हैं, जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो ऐसा वॉलपेपर है ना वहां पर कुछ ऐसा क्रिएट हो जाएगा। आप लोग एक और इमेज देख सकते हो, सिंपल इमेज है, एकदम सिंपल वॉलपेपर है। और जो फिल्टर है ना उसको यूज करके आप लोग इस वॉलपेपर को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर क्रिएट कर पाओगे। और ये जो फीचर्स है ना वो काफी जल्दी आने वाले हैं। अब इतने सारे फीचर मैंने आपको बताए हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। फ्यूचर में अभी आपको इसी टाइप की वीडियो मिलती रहेगी। बाकी गाइज आप लोग एक ये नया वाला विजेट है वो यहाँ पर देख सकते हो, जो कि काफी सारे विजेट्स हैं वो आप लोग अप्लाई कर पाओगे अपनी लॉक स्क्रीन के अंदर। अभी ये लॉक स्क्रीन है, आप लोग देख सकते हो फिल्टर्स का जो ऑप्शन है वो हमने यहाँ पर अप्लाई करके रखा है। और इसके अंदर आप लोगों को एक ये वाला विजेट मिल जाता है, जहां पर देख सकते हो वेदर का विजेट है, थर्टी डिग्री सेल्सियस है, वो आपको टेम्परेचर मिल जाता है। बाकी आपके फोन की बैटरी कितनी चार्ज है उसका आपको ये वाला विजेट मिल जाएगा। और थर्ड ये वाला विजेट मिलेगा कि आपने पूरे दिन के अंदर कितने स्टेप्स है ना वहां पर चले हैं, तो टोटल जो स्टेप ट्रैकर है उसका रिकॉर्ड आपको यहीं पे मिल जाएगा। बाकी मेरे को एक ये एक अच्छी चीज लगी है Realme UI 6.0 की लॉक स्क्रीन के अंदर टोटल आप लोग यहाँ पर फाइव विजेट्स है ना वो अप्लाई कर सकते हो, जो कि अभी तक की एंड्रॉइड की सभी यूआई और ओएस के अंदर लेटेस्ट है। सभी ओएस के अंदर आप लोग ओनली चार विजेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको टोटल सिक्स विजेट्स हैं वहां पर लगाने का ऑप्शन देखने को मिलता है। और मैं आपको कुछ यहाँ पर सेटअप्स है वो यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, जो कि लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के है। आप लोग देख सकते हो डेप्थ इफेक्ट है वो आपको यहीं पे भी देखने को मिलता है। ये जो सैटर्न प्लेनेट है इसके पीछे जो टेक्स्ट है ना गेम ऑन, इसकी जगह क्लिक करके आप लोग अपना खुद का नेम है वो भी अप्लाई कर पाओगे। और ये जो ऑब्जेक्ट है वो आगे की तरफ आ जाएगा। तो दिखने में ये जो चीज है ना वो काफी अच्छी लगती है। और आप लोग ये वाला जो लेआउट है वो इस वाले वॉलपेपर के साथ में भी देख सकते हो। ओवरऑल कंप्लीट लुक है ना वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। अभी इन फीचर्स की कुछ क्लियर इमेज है ना वो नहीं आई है, ओनली लीक्स आए हैं, लेकिन ये वाले जो फीचर्स है ना वो आपको जरूर से मिलेंगे। जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था फिल्टर्स के अंदर कि ये वाली जो शेप है ना वो सैमसंग के वन यूआई से कॉपी की गई है। तो इसके रिगार्डिंग जैसे कोई नई इंफॉर्मेशन, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आती है तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे काफी जल्दी देखने को मिलेगी। और भी कुछ आप लोग सेटअप्स है ना उसकी इमेज देख सकते हो, जो कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नजर आ सकती है। बाकी गाइस इतनी ही इंफॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी। और अभी वीडियो के एंड में मैं आपको बता देता हूं कि रियलमी के कौन कौन सी स्मार्टफोन के अंदर आपको Realme UI 6.0 based on Android 15 का बीटा और स्टेबल अपडेट्स हैं वो देखने को मिलेंगे। तो आइए बात करते हैं कौन कौन से हैं वो सभी स्मार्टफोन। तो इसकी जो लिस्ट है वो मैंने आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी थी अपने Realme UI update के टेलीग्राम चैनल के अंदर। तो इसको आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले Realme GT five, Realme GT five two forty watt, G T five Pro, G T three, G T two, G T two Pro, G T two Explorer Master Edition, G T Neo six, G T Neo six S E, G T Neo five, Neo five S E, Neo five another edition, Realme 12, 12 plus, 12 X, 12 Lite, 12 Pro, 12 Pro Plus, 11 5G, 11 4G, 11 X 5G, Realme 11 Pro Plus, Realme 11, Realme 10 Pro, Realme 10 Pro Plus, Realme P1, Realme P1 Pro, Realme Narzo 70, Narzo 70 X, Narzo 70 Pro, Narzo 60, Narzo 60 X, 60 Pro, C67, C65 और C65। तो गाइस ये कुछ आपको कंप्लीट स्मार्टफोन की लिस्ट है ना वो मिल जाती है। बाकी इसके अंदर कुछ लेटेस्ट स्मार्टफोन है वो ऐड नहीं है, जैसे कि Realme GT 60 और Realme GT 6, तो उनके अंदर तो सबसे पहले update है वो आपको मिलेगा। बाकी इतनी ही इंफॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी। हमारे Realme UI update के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, पहले ही आपके साथ में इंफॉर्मेशन है वो शेयर कर दी जाती है। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।